Hello everyone, good evening, नमस्कार। Agriculture Adda247 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर मीनाक्षी राठी और यहाँ हम entomology कंसेप्चुअल पढ़ रहे हैं। तो आप लोगों की हाई डिमांड थी कि मैम entomology की कंसेप्ट पढ़ाइए, तो मैम तो आपके कंसेप्ट लेकर आ गई हैं, पर आप अभी तक क्लास में टाइम से नहीं आए, वेरी बैड। चलिए, तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि हमारी सारी नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिल सके, राइट। हम नहीं चाहते कि आप कुछ भी मिस करें, भाई पढ़ने का हक सभी का है। तो फटाफट से बेल आइकन दबाइए और सब्सक्राइब कीजिए Agriculture Adda247 को। उसके बाद नेक्स्ट क्या करना है, नेक्स्ट आपने ऐप डाउनलोड करनी है। हेलो हरिवंश, मोहन, तो भाई Mohan, why did you just, चलो कोई बात नहीं, देखते हैं थोड़ी देर में। अड्डा की ऐप अगर अभी तक आप लोगों ने डाउनलोड नहीं की है तो अड्डा की ऐप डाउनलोड कर लीजिए। आपको अच्छी तरह पता है इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं। इसमें आपको, अ, current affairs, daily quiz, job alerts, तो, अ, काफ़ी सारे आर्टिकल्स, एक्सक्लूसिव कंटेंट, वीडियोस, काफ़ी कुछ मिलता है। और सबसे अच्छी बात ऐप की यही है कि आप चलते फिरते मोबाइल को यूज़ करते हुए भी पढ़ पाते हैं। कहीं जा रहे हैं, कुछ काम कर रहे हैं तो भी जो है आप यूज़ कर सकते हैं। Roshan, I am ma'am not मामू। <laughs> ओके, तो अड्डा की ऐप अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं की है तो फटाफट से अड्डा की ऐप डाउनलोड कर लीजिए। और आज हम क्या पढ़ने वाले हैं समझ आ ही रहा है, आज हम इंसेक्ट के विंग्स पढ़ने वाले हैं। अच्छा जी, आ गए, धन्यवाद। <laughs> तो आज हम इंसेक्ट के विंग्स पढ़ने वाले हैं, अर्थात विंग्स का क्या स्ट्रक्चर होता है, क्या-क्या इसमें मॉडिफिकेशन होती है, तो वो हम आज करने वाले हैं। ओके, तो लेट्स गेट स्टार्टेड। शुरू करें अंताक्षरी लेके प्रभु का नाम। अंताक्षरी नहीं शुरू करेंगे, क्लास शुरू करेंगे भाई। चलो, तो विंग्स सभी को पसंद होते हैं, है ना, उड़ने में हेल्प करते हैं। तो विंग्स की क्या-क्या खास बात है, insect are the only invertebrates जिनमें विंग्स होते हैं, यानी कि सभी वर्टिब्रेट्स में रिंग हो, अ, विंग्स होते हैं। इंसेक्ट्स पहले इनवर्टिब्रेट्स हैं जिनमें विंग्स पाए जाते हैं। इनवर्टिब्रेट्स और वर्टिब्रेट्स कौन से होते हैं? एनीबडी?
इनवर्टिब्रेट्स आपके, good evening Akhil, good evening Bhumika. तो इनवर्टिब्रेट्स आपके होते हैं जिनमें बोन नहीं होती, बैकबोन नहीं होती है, उनको इनवर्टिब्रेट्स कहते हैं। जिनमें बैकबोन होती है उनको वर्टिब्रेट्स कहते हैं। इंसेक्ट पहले इनवर्टिब्रेट्स हैं जिनमें बैकबोन नहीं है लेकिन विंग्स है, तो ये आपके ट्रू फ्लाइट करते हैं, यानी कि सच में उड़ते हैं। तो ये आपके पहले जो है इनवर्टिब्रेट्स हैं। Based on the presence और एब्सेंस ऑफ विंग्स, विंग्स की प्रेजेंस और एब्सेंस पे हम लोग क्लासिफिकेशन में भी कर चुके हैं। इसको ए टेरिगोटा एंड टेरिगोटा में बांटा गया है, है ना। Apterygota are your wingless insects, जो प्राइमरीली विंगलेस होते हैं, जिनमें जन्म से उनके एंसेस्टर्स में भी कोई विंग्स प्रोड्यूस नहीं होते हैं। सो दे आर ए टेरिगोटा। अब फटाफट से मुझे ए टेरिगोटा का एग्जाम्पल बताइए। ए टेरिगोटा का एग्जाम्पल बताइए। क्लासिफिकेशन साथ साथ याद हो जाती है, ऐसे हम बीच बीच में पूछते रहते हैं तो, राइट। और टेरिगोट्स में क्या होता है? टेरिगोट्स में आपके विंग्ड इंसेक्ट होते हैं जिनके विंग्स प्रेजेंट होते हैं, या फिर सेकेंडरीली विंगलेस इंसेक्ट होते हैं। सेकेंडरीली विंगलेस इंसेक्ट का क्या मतलब है? वो इंसेक्ट जिनके फोर फादर्स या एंसेस्टर्स में विंग्स प्रेजेंट थे, बट अब इनमें विंग्स प्रेजेंट नहीं है। तो बेसिकली इन्होंने क्या किया है, विंग्स का इस्तेमाल नहीं किया है और टाइम के साथ विंग्स इनमें आने बंद हो गए हैं। तो these are your secondarily wingless insect जो टेरिगोट्स में आते हैं। माइट्स, हम्म, माइट्स में विंग नहीं होते। हाँ, प्रोट्यूरा इसमें आपका आएगा। हाँ, डिप्ल्यूरा, प्रोट्यूरा आपके एग्जाम्पल इसमें आएँगे। टेरिगॉट्स जिनमें आपके विंग्स प्रेजेंट होते हैं, विंग्स के तो आपके बटरफ्लाइज हैं, मोथ्स हैं, बिटल्स हैं, सभी में विंग्स प्रेजेंट होते हैं, तो ये टेरिगोटा के एग्जाम्पल हैं। चलो भाई, एग्री लर्नर ने तो मतलब साथ साथ लाइन लगा दी है। Hello Vinod, and I think you are new to the class, नए हैं आप क्लास में। भैया एक बार मेरे इस इंसेक्ट की तारीफ कर दो, कितना क्यूट लग रहा है। चलो, तो typically insect wing is triangular in shape, ये ट्रायंगुलर शेप का होता है जिसमें तीन मार्जिन्स होती हैं और तीन एंगल्स होते हैं। तो कौन सी कौन सी तीन मार्जिन्स होती हैं? Costal margin, apical margin, anal margin. Okay, तो तीन मार्जिन इसमें प्रेजेंट होगी। ऑफ कोर्स ट्रायंगुलर शेप का अगर ये विंग होता है, इस तरीके का विंग होता है, तो इन ये जो ऊपर की जो आपकी मार्जिन्स है इनके नाम है, क्या क्या नाम है? कोस्टल मार्जिन है, एपिकल मार्जिन है, एनल मार्जिन है। ओके, तो ये कोस्टल मार्जिन होगी, ये एपिकल मार्जिन होगी, ये एनल मार्जिन होगी जो नीचे वाली होगी। उसके बाद तीन इसमें जो है आपके एंगल्स प्रेजेंट होते हैं।
ह्यूमरल एंगल, नाम याद रखिएगा, humeral angle between body wall and costal margin. जो ऊपर वाली मार्जिन है कोस्टल मार्जिन है और यहाँ पर आपके इंसेक्ट की बॉडी है, उसके बीच में जो एंगल बनता है उसको क्या कहते हैं? ह्यूमरल एंगल कहते हैं। ठीक है, उसके बाद आपका एपिकल एंगल होगा। एपिकल एंगल एपिकल मार्जिन के और ह्यूमर, अ, कोस्टल मार्जिन के बीच बनेगा। एनल एंगल होगा जो एनल और एपिकल के बीच बनेगा। तो ये आपके तीन एंगल प्रेजेंट होते हैं, humeral angle, apical angle, anal angle. Margins कौन से कौन सी हैं? Costal margin, apical margin, anal margin. तो तीन जो है आपके, अ, मार्जिन्स हैं और तीन आपके एंगल्स हैं, क्योंकि इंसेक्ट ट्राइंगुलर शेप के होते हैं। इंसेक्ट नहीं होते, इंसेक्ट के विंग्स ट्राइंगुलर शेप के होते हैं। तो ऑफ कोर्स बच्चा ये रहा आपका डायग्राम। तो ये देखिए, तो डायग्राम में आप यहाँ देख सकते हैं ये जो ऊपर वाली मार्जिन है जो बाहर की तरफ ऊपर की तरफ होती है, इसका नाम होता है कोस्टल मार्जिन नंबर वन। ठीक है, तो कोस्टल मार्जिन को कैसे याद रखेंगे हम? पहली मार्जिन है कोस्टल मार्जिन, जनरली उसको कहा जाता है ना जहाँ पर आपका समुद्र धरती से मिलता है तो वहाँ पर कोस्टल एरियाज होते हैं, है ना। तो कोस्टल मार्जिन यानी कि पहली लाइन जो है आपकी कोस्टल मार्जिन रहेगी। Thank you so much Roshan. उसके बाद दूसरा क्या है? Apical margin. तो ये जो बाहर वाला हिस्सा है, let's change the colour and make it more colourful. ये आपकी जो है एपिकल मार्जिन है जो बाहर की तरफ होती है, तो इसको कहते हैं एपिकल मार्जिन। तीसरी क्या है? तीसरी का नाम है, ग्रीन कलर लेंगे अब हम, ये नीचे की तरफ जो होती है, है ना, जिस तरफ, अ, अ, ये नीचे की तरफ होगा ये होगा एनल मार्जिन। तो ये नीचे की तरफ ही जो है आपकी, अगर यहाँ पर पूरा इंसेक्ट बनाएँगे इस तरीके से तो नीचे की तरफ ही आपका एनल पोर्शन होता है और नीचे की तरफ ही ये मार्जिन होती है। तो एनल मार्जिन जो है नीचे की तरफ होती है, एपिकल मार्जिन बाहर की तरफ होती है, कोस्टल मार्जिन ऊपर की तरफ होती है। तो ये तीन मार्जिन्स प्रेजेंट होती है। अब तीन एंगल्स भी प्रेजेंट होते हैं। कौन से कौन से तीन एंगल्स हैं? ये जो इंसेक्ट की बॉडी है यहाँ पर और जो ये वाला जो एंगल है, जो पहला एंगल बनता है कोस्टल मार्जिन के साथ, इसको कहते हैं ह्यूमरल एंगल। इसको कहते हैं ह्यूमरल एंगल। इनको एबीसी कर देते हैं, ह्यूमरल एंगल। तो ये आपका जो है ह्यूमरल एंगल है जो इंसेक्ट की बॉडी और कोस्टल मार्जिन के साथ में बनता है। ये आपका एपिकल एंगल है।
जो आपका एपिकल मार्जिन और कोस्टल मार्जिन के बीच में बनता है, इसको एपिकल एंगल कहते हैं, विच इज बी। ओके, ये आपका एनल एंगल है जिसमें एनल मार्जिन और एपिकल मार्जिन मिल रहे हैं, तो ये आपका जो है एनल एंगल है विच इज सी, है ना। तो आपकी तीन मार्जिन है और तीन एंगल्स प्रेजेंट है। अब फिर ये और सब क्या है ये भी अभी बताते हैं। तो बेसिकली आपका जो ये पूरा इंसेक्ट है, ये रेमेजियम जो आप देख रहे हैं, ये पार्ट जो है आपका, ये पूरा पार्ट जो है ये रेमेजियम है। यहाँ पर ये पूरा पार्ट सरफेस जो है रेमेजियम है। रेमेजियम में आपकी जो वेन्स होती हैं वो ज़्यादा डेंस होती हैं, यानी कि डेंसली जो वेन्स प्रेजेंट हैं वो रेमेजियम में प्रेजेंट होती हैं। और यहाँ इस पोर्शन में वेन्स कम होने लगती हैं, लाइट वेन्स प्रेजेंट होती हैं। इस पोर्शन को क्या कहते हैं? इस पोर्शन को कहते हैं क्लेविस। इस पोर्शन को कहते हैं क्लेविस। तो ये पोर्शन जो है आपका, ये पोर्शन कहता है क्लेविस पोर्शन और ये रेमेजियम। तो बेसिकली जो सरफेस है पूरे इंसेक्ट के विंग का वो दो भागों में बटा हुआ होता है। एक, अ, अ, सरफेस जिसमें डेंसली वेन मिलती है उसको रेमेजियम कहते हैं, जहां पर वेन्स लाइट होती हैं उसको क्लेविस कहते हैं। अब ये रेमेजियम और क्लेविस यहाँ से अलग होता है। यहाँ पर एक जो है इसका ये स्ट्रक्चर बना हुआ है, फरो बनी हुई है, जहां से ये क्लेविस और रेमेजियम अलग होते हैं। इसका नाम क्या है? क्लेवल फरो। इसका नाम है क्लेवल फरो। उसके बाद जो, जुगम या जुगल फोल्ड होता है, ये मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करूंगी, आपको बेटर समझ आएगा, ठीक है। तो बेसिकली आपका, अ, एक ये स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, इसके बारे में मैंने आपसे कई बार क्वेश्चन पूछ लिया है। तो एक ब्लैक कलर का मार्क प्रेजेंट होता है विंग के ऊपर, इसको कहा जाता है टेरोस्टिग्मा। टेरोस्टिग्मा। तो ये टेरोस्टिग्मा मैंने आपसे कई बार क्वेश्चंस में पूछा है, ये किस में प्रेजेंट होता है? ये ड्रैगन फ्लाई में प्रेजेंट होता है। तो ये टेरोस्टिग्मा है जो यहाँ पर ब्लैक सा मार्क जिनके विंग्स पर देखने को मिलता है। तो ये पूरा आपका विंग का डायग्राम है। तीन इसमें मार्जिन है, तीन इसमें एंगल है, दो सरफेस एरिया है, एक को रमेजियम कहते हैं, एक को क्लेविस कहते हैं। और ये किससे अलग होते हैं? ये क्लेवल फरो से अलग होते हैं। तो ये आपके बेसिक इंसेक्ट का डायग्राम है, राइट। चलिए फिर आती है विंग वेनेशन। विंग वेनेशन कैसी होती है? आपने पत्तियां देखी हैं, अगर इंसेक्ट के विंग्स नहीं देखे होंगे तो पत्तियों में जो पतली पतली वेनेशन होती है उसी तरीके के इंसेक्ट के विंग्स में भी जो है वेनेशन होती है। Arrangement of veins on wing surface is known as wing venation, which consist of two types of veins. आपकी दो टाइप की वेन्स होती हैं, एक का नाम है लॉन्गिट्यूडनल वेन्स, दूसरी का नाम है क्रॉस वेन्स। तो लॉन्गिट्यूडनल वेन्स और क्रॉस वेन्स दो टाइप की वेन्स होती हैं। ये अगर आपका जो है, अ, विंग प्रेजेंट है तो इस तरीके से जो लंबी लंबी प्रेजेंट होती है इनको कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेन्स, राइट। अब इनके बीच में ये जो दो वेन्स को इस तरीके से जोड़ने का काम करती हैं ये होती हैं आपकी क्रॉस वेन्स। तो ये इंटरलिंक करती हैं लॉन्गिट्यूडनल वेन्स को। और ये जो आपकी लॉन्गिट्यूडनल वेन्स हैं ये भी दो टाइप की होती हैं। कौन सी कौन सी दो टाइप की होती हैं? कन्वेक्स एंड कनकेव टाइप की होती हैं। यानी कि कुछ वेन्स इस शेप में मिलेंगी और कुछ वेन्स इस शेप में मिलेंगी। ये कॉन्वेक्स शेप है और ये कॉन्केव शेप है, राइट। तो आपको दो शेप की वेन्स मिलेंगी लॉन्गिट्यूडनल में, कॉन्वेक्स शेप की और कॉन्केव शेप की, जो लंबी लंबी शुरू से आखिरी तक जाती हैं। क्रॉस वेन्स क्या है? दो लॉन्गिट्यूडनल वेन्स को जोड़ने का काम करती हैं क्रॉस वेन्स। सो ये जो है आपकी छोटी छोटी वेन्स होती हैं और ये लॉन्गिट्यूडनल लंबी वेन्स होती हैं। उसके बाद आपके टाइप्स ऑफ विंग्स आ जाते हैं कि विंग्स में भी काफी मॉडिफिकेशंस प्रेजेंट होती हैं, राइट। Thank you agri learner, अपना नाम तो बता दो यार, एक बार तो पता चले आपका रियल नेम क्या है। चलो तो टाइप्स ऑफ विंग्स करते हैं। जैसे कि हमने पिछली बार, कल क्या किया था, हमने लेग्स की मॉडिफिकेशंस की थी। तो लेग्स की जिस तरीके से मॉडिफिकेशन होती है उसी तरीके से आपकी विंग्स की भी मॉडिफिकेशंस होती हैं। पहली मॉडिफिकेशन है जिसका नाम है टैगमीना। तो ये मीना को टैग कर देते हैं। मेरा तो खुद का नाम मीनाक्षी है तो मैं इसको ऐसे ही याद कर लेती हूँ, है। तो मेरा निकनेम वैसे मीनू है, अगर आप लोगों को नहीं पता तो आज बता देती हूँ। तो इसीलिए मैं इसको ऐसे ही याद कर लेती हूँ, टैग मीना करके, है ना, मीना को टैग करना है। तो fore wings are leathery and tough. ये इसके जो फोर विंग्स हैं वो लेदरी होते हैं और टफ होते हैं, हार्ड होते हैं। They protect the membranous hind wings. और ये जो है आपकी मॉडिफिकेशन, जो टेगमीना टाइप की मॉडिफिकेशन है, ये किस में पाई जाती है?
ये आ, अभिनेश, ओके, तो भैया मुझे याद नहीं रहा आपका अभिनेश, एग्री लर्नर से मैं कंफ्यूज हो गई थी। हाँ मीनू मैम कह सकते हो। <laughs> चलिए, तो टेगमीना जो है ऊपर के विंग्स में प्रेजेंट होती है, यानी कि फोर विंग्स में प्रेजेंट होती है, आगे वाले विंग्स में प्रेजेंट होती है। आगे वाले विंग्स को फोर विंग्स कहते हैं, पीछे वाले विंग्स को हिंड विंग्स कहते हैं। एक बात और, आपके विंग्स हमेशा थोरैक्स से निकलते हैं, एक मीजोथोरैक्स से निकलता है और एक मेटाथोरैक्स से निकलता है, प्रोथोरैक्स से विंग्स नहीं निकलते हैं, तो ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो टेगमीना जो है आपका जो ऊपर वाला पंख है, जो आगे वाला पंख है, वो लेदरी और हार्ड होता है। तो बेसिकली वो उड़ने के काम नहीं आता है, वो क्या काम आता है, जो नीचे के डेलिकेट विंग्स हैं, जो हिंड विंग्स हैं, उनको प्रोटेक्ट करने के काम आता है। तो पहले जैसे कि ये आपका नीचे का विंग है, ये नीचे का विंग जब इसके ऊपर आएगा, ये ऊपर वाला विंग इसको ऐसे आधा दिख रहा है ना, तो इसको ऐसे कवर कर लेता है, इसको ढक लेता है, प्रोटेक्ट कर लेता है। तो टेगमीना जो है बेसिकली एक ऐसी मॉडिफिकेशन है जो हिंड विंग को, पीछे वाले विंग को प्रोटेक्ट करती है। तो ये आगे वाले विंग हार्ड हो जाते हैं, लेदरी हो जाते हैं, ताकि उसको प्रोटेक्ट कर सके। किसमें प्रेजेंट होता है? कॉकरोच में प्रेजेंट होता है और ग्रास हॉपर में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो आपका कॉकरोच है, ग्रास हॉपर है, इसमें आपको टेगमीना टाइप का विंग देखने को मिलेगा, यानी कि पहला विंग जो है इसमें लेदरी और टफ होता है। दूसरा है elytra, elytra wing. Elytra wing भी जो है आ, इसी तरीके का है, आपके टेगमीना जैसा ही इसका काम है। क्या काम है? गुड इवनिंग संध्या। इलाइट्रा क्या करता है? उसी तरीके से आपके हिंड विंग को प्रोटेक्ट करता है। तो हिंड विंग को प्रोटेक्शन का काम इलाइट्रा भी कर रहा है। तो फिर कहोगे कि मैम टेगमीना और इलाइट्रा में डिफरेंस क्या है? देखिए, ये सिर्फ लेदरी है, यानी कि अभी लचीला है, लेदरी है, थोड़ा सा उसको प्रोटेक्ट करता है। स्टेम बोरर में मैम प्रेजेंट और एब्सेंट, अच्छा ये इसमें आया था क्या क्वेश्चन? वही स्टेम बोरर का मैं आपको चेक करके बता सकती हूँ, ento is not my core subject. <laughs> चलिए इलाइट्रा, तो इलाइट्रा में क्या है, ये भी हिंड विंग को प्रोटेक्ट करते हैं, लेकिन ये लेदरी होते हैं, लचीले होते हैं और ये बिल्कुल हार्ड शेल जैसे हो जाते हैं, यानी कि बिल्कुल जैसे शेल होती है हार्ड, उसी तरीके के ये बन जाते हैं। तो ये इलाइट्रा होते हैं जो हार्ड होते हैं, शेल लाइक होते हैं।
विदाउट क्लियर वेनेशन, और इनमें कोई वेनेशन दिखाई नहीं देती है। तो इलाइट्रा भी जो है आपकी मॉडिफिकेशन है। They form horny sheets and protect the membrane hind wing and abdomen. Abdomen और हिंड विंग को प्रोटेक्ट करने का ये काम करते हैं। तो बिटल्स के विंग्स आपने देखे हैं ना, बिटल्स ऊपर से बिल्कुल क्रस्टी क्रस्टी हार्ड होती है, उसमें कोई वेनेशन भी प्रेजेंट नहीं होती है। उसको जब वो, अ, साइड करती है, लेडी बर्ड बिटल आपने देखी होगी, तो उसके नीचे जो है ट्रांसपेरेंट विंग निकलते हैं। तो बिल्कुल इस तरीके के जो है आपके विंग्स हैं। तो ये ऊपर वाला जो हिस्सा है ये काफी टफ और हार्ड होता है, बिल्कुल एक प्लास्टिक के ढक्कन जैसा होता है। ओके, और ये जो है आपकी जो नीचे वाले पंख हैं ये मेम्ब्रेनस हैं, डेलिकेट पंख हैं, तो ये इनको प्रोटेक्ट करने का काम करता है। आ, नहीं, मेरी, अ, एमएससी entomology से नहीं है, मेरी MSc genetics and plant breeding से है। ओके, चलो, तो ये है आपका इलाइट्रा टाइप ऑफ विंग। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, हेमी इलाइट्रा टाइप। तो यहाँ से तो नाम से ही समझ आ रहा है कि इलाइट्रा जैसा होगा, कुछ कुछ हेमी इलाइट्रा भी वैसा होगा। तो इसमें इलाइट्रा में क्या था कि पूरा जो फोर विंग है, जो आगे वाला विंग है, वो पूरा हार्ड शेल में कन्वर्ट हो जाता है। हेमी इलाइट्रा में वो आधा कन्वर्ट होता है, आधा मेम्ब्रेनस रहता है। तो आधा तो वो हार्ड, अ, स्क्लेरोटाइज्ड बन जाता है और आधा मेम्ब्रेनस रहता है, तो इसको हेमी इलाइट्रा बोलते हैं। हेमी का मतलब क्या हो गया, हाफ। इलाइट्रा हम पहले पढ़ ही चुके हैं बच्चे। मेरे, मैं गुड़गांव से ही हूँ, Gurgaon Haryana. Okay, hemi elytra, तो हेमी इलाइट्रा से यानी कि आधा इलाइट्रा रहेगा, यानी कि आधा विंग जो है, अ, हार्ड हो जाएगा और आधा मेम्ब्रेनस रहेगा। The base of the wing is thick, base इसका थिक हो जाता है और, अ, रिमेनिंग पार्ट जो है मेम्ब्रेनस रहता है। तो ये भी जो है फोर विंग्स, अ, ऑफ बग्स में प्रेजेंट होता है, यानी कि ये भी आगे वाले विंग्स की मॉडिफिकेशन है और ये किस में प्रेजेंट होती है, ये फोर विंग्स ऑफ बग्स में प्रेजेंट होती है। इलाइट्रा आपके बिटल्स में प्रेजेंट होते हैं, फोर विंग्स में आपकी कौन सी प्रेजेंट होती है, अ, बग्स में आपकी हेमी इलाइट्रा प्रेजेंट होती है। उसके बाद बिल्कुल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर आ जाएँगे जो बहुत ही पतले मेम्ब्रेनस टाइप मिलते हैं। तो ये देखो, मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था ना, टेरोस्टिग्मा किसमें प्रेजेंट होता है। तो ये ब्लैक स्ट्रक्चर आप यहाँ पर देख रहे हैं, डार्क स्ट्रक्चर यहाँ पर मैंने जिसको लाइट बना दिया है, ये जो डार्क स्ट्रक्चर है यहाँ पर, ये है आपका टेरोस्टिग्मा जो मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर पर ज्यादा दिखाई देता है। Yes, Chaudhary Charan Singh Haryana agricultural university.
उसके बाद इसमें जो है मेम्ब्रेनस विंग्स होते हैं, पतले पतले विंग्स होते हैं, काफ़ी डेलिकेट होते हैं और वेनेशन भी इसमें बहुत क्लियर दिखाई देती है। तो ये आपके मेम्ब्रेनस विंग्स हैं which is naked and thin and clear venation can be seen. तो ये एक्चुअली में फ्लाइट के काम आते हैं। इलाइट्रा है, हेमी इलाइट्रा है, ये आपके फ्लाइट में काम नहीं आते, उड़ने में काम नहीं आते, केवल प्रोटेक्ट करने के काम में आते हैं। तो आपके मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर जो है ये आपके फ्लाइट में काम आते हैं, उड़ने में काम आते हैं। Dragon fly, bees and wasp में आपके हिंड विंग्स जो हैं वो बिल्कुल इसी तरीके के होते हैं। मतलब इसमें ग्रास होपर में और बीटल्स में हिंड विंग्स होते हैं और दोनों ही विंग्स मेम्ब्रेनस होते हैं आपके ड्रैगन फ्लाई में, बीज में एंड वास्प में। तो ये इंसेक्ट जो है अच्छी तरह फ्लाइट कर पाते हैं क्योंकि इनके दोनों ही विंग्स जो हैं मेम्ब्रेनस विंग्स हैं। मेरी एमएससी तो बहुत पहले कंप्लीट हो गई थी भाई। <laughs> सो आई थिंक इट्स 2022, 2021 में मेरी पीएचडी कंप्लीट हो गई थी, तो अब लगा लो एमएससी कब कंप्लीट हो गई होगी, 2017 आई गेस। हाँ, 2017 में मेरी एमएससी कंप्लीट हो गई थी। चलो, तो अब हमारे इंसेक्ट उड़ने के लिए बिल्कुल तैयार हैं, लेकिन उड़ना इतना आसान भी नहीं है। सिर्फ पंख लगने से नहीं उड़ते, अकल भी चाहिए होती है, है ना? ओके, चलो अच्छी बात है। <laughs> तो बच्चे बताया ना, उड़ने के लिए सिर्फ विंग्स की ज़रूरत नहीं होती, you need the brain also. But insect के पास इतना सफिशिएंट ब्रेन है कि वो फ्लाइट कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? कपलिंग अपैरेटस से कर सकते हैं। देखिए, उड़ने के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो फोर विंग्स और हिंड विंग्स दोनों जो विंग्स हैं वो साथ में कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट करें, है ना। अगर वो आगे पीछे ही मूव करेंगे तो आ, क्या होगा, इंसेक्ट नहीं उड़ पाएगा, है ना। तो दोनों ही विंग्स का साथ में उड़ना, फोर विंग्स और हिंड विंग्स दोनों का साथ मूवमेंट करना, कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट करना बहुत ज़रूरी है उनको फ्लाइट लेने के लिए, उनको उड़ने के लिए, ठीक है। तो इसके लिए कपलिंग अपैरेटस होते हैं। क्या होते हैं ये कपलिंग अपैरेटस? कुछ इस तरीके के स्ट्रक्चर्स इंसेक्ट के विंग्स में प्रेजेंट होते हैं जिसकी हेल्प से ये कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट कर पाते हैं, क्योंकि ये इन दोनों विंग्स को, फोर विंग्स को और हिंड विंग्स को आपस में जोड़ पाते हैं कुछ टाइम के लिए, ताकि वो कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट करें, एक साथ मूवमेंट करें।
For taking flight, insect need to keep both the forewing and hind wings together as a single unit. तो इसके लिए इसमें कुछ स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होंगे जिनको आप क्या कहते हैं, कपलिंग अपैरेटस कहते हैं। क्या कहेंगे? Coupling apparatus. बच्चे ओपीएससी में मैंने आपको पढ़ाया तो है जेनेटिक्स, एमसीक्यूज प्रैक्टिस करने हैं तो आप बता सकते हैं। वैसे, अ, कुछ तो हमने यहाँ किए ही हैं प्रैक्टिस, बाकी, अ, थ्योरी क्लासेस जो मैंने आपको करवाई हैं ओपीएससी में उतनी काफ़ी हैं। प्लांट ब्रीडिंग से बहुत ज़्यादा डीप नहीं आएगा, डोंट वरी, बहुत ऊपर ऊपर से आता है इन सारे सब्जेक्ट से। तो आई थिंक मुझे लग रहा है मैंने जितनी क्लासेस आपकी ली हैं दैट विल बी इनफ। अगर क्लासेस की पीडीएफ आपको नहीं मिली है तो आप बता सकते हैं। तो आपकी कपलिंग अपैरेटस सबसे पहला उसमें आता है जुगेट टाइप या जुगम टाइप। मैंने आपको इंसेक्ट का विंग पढ़ाते हुए बताया था कि इसको हम थोड़ी देर में पढ़ेंगे और डिटेल में पढ़ेंगे। तो जुगेट टाइप या jugum type of coupling apparatus कौन सा होता है? The costal margin of the front wing possess a small lobe at the base and fibula which rest on the surface of the hind wing. तो इनको ये जो है आपके प्रिमिटिव लैपिडोप्टेरन्स में देखने को मिलते हैं। आप सोचो कि मैम क्या-क्या बोल गई, कोई बात नहीं, अभी बताती हूँ। हाँ बच्चे सफिशिएंट है, डोंट वरी। आई थिंक आपका टेलीग्राम ग्रुप तो uh, हो चुका है ख़त्म, so I will see to it, है ना। uh, या तो आप मुझे मेल भी कर सकते हैं या फिर आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ, आप सभी लोग पीडीएफ के लिए पूछ रहे थे, so for PDF you can join the Telegram group Plant Science with Meenakshi Rathi. तो plant science with Meenakshi Rathi को आप ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पर I will be sending you the PDF, क्योंकि हमारी टेक्निकल टीम तो भैया ज-, दस बार उनको बोलो तब वो एक बार काम करके दे रहे हैं। वो भी ओवरलोडेड है बेचारे, क्या करें, वो भी कर रहे हैं अपनी तरफ से, है ना। तो सब लोग जो है टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हैं and you will get the PDFs there, Plant Science with Meenakshi Rathi. चलो यहाँ आए वापस। तो एक्चुअली इसीलिए मैंने बोला था, अ, कि क्लास में आना, क्योंकि पहले I didn't created that, but अब, अ, कंटिन्यूसली स्टूडेंट्स आर आस्किंग, इसीलिए जो है मैंने आप लोगों को बोला कि आप वही ज्वाइन कर लीजिए। तो मैंने वो ग्रुप अभी क्लास से दस मिनट पहले ही बनाया है आप लोगों के लिए, so that you have the access to the PDFs.
चलो तो अब यहाँ की बात करें अपने जुगेट या जुगम टाइप्स की। तो जुगेट या जुगम टाइप ऑफ विंग कुछ इस तरीके के होते हैं, जैसे आपका ये स्ट्रक्चर है, है ना, ये आपका पाम जो है ये विंग है और विंग में इस तरीके का स्ट्रक्चर बना हुआ होता है और ये दूसरे विंग में ऐसे अच्छे से फिट हो जाता है। तो इससे क्या है कि ये दोनों विंग्स अब साथ में फ्लाइट करेंगे क्योंकि ये दोनों जुड़ गए हैं। तो एक में इस तरीके का जो है कर्वेचर प्रेजेंट होता है जो कि दूसरे विंग के उसमें जो है फिट हो जाता है। जैसे यहाँ देखिए, ये जो यहाँ पर आप देख रहे हैं इस तरीके से, ये जो आपका अंगूठे की शेप जैसा है, इस तरीके से ये प्रेजेंट होता है यहाँ पर स्ट्रक्चर, और इसमें आपका जो नीचे वाला विंग है ये फिक्स हो जाता है, उसकी जो एक परत है वो इसमें घुस जाती है और फिक्स हो जाती है। तो अब क्योंकि अब ये जुड़ गए हैं तो ये एक साथ फ्लाइट करेंगे, एक साथ मूव करेंगे, राइट। तो ये आपका फोर विंग है, ये आपका हिंड विंग है, और ये जो स्ट्रक्चर है इसको जुगम कहते हैं, which is overlapping each other. तो जुगम टाइप ऑफ जो कपलिंग अपैरेटस है वो बिल्कुल इसी तरीके का है जैसे मैंने समझाने की आपको कोशिश की है कि आपका जो ये हैंड है इसमें जिस तरीके का कर्व है इस तरीके का कर्व होगा आपके फोर विंग में, दूसरा आएगा और उसका जो है इस तरीके से उसमें फिट हो जाता है, और उसके बाद इनकी कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट होती है, यानी कि एक साथ मूव करते हैं जिससे इंसेक्ट फ्लाइट ले पाता है। एग्जाम्पल क्या है? प्रिमिटिव लेपिडोप्टेरन्स। प्रिमिटिव लेपिडोप्टेरन्स पुराने जो दादा परदादा वाले जो लेपिडोप्टेरन्स हैं, यानी कि आपकी बटरफ्लाइज और मोथ्स, उनमें जो है आपका जुगम टाइप या jugate type of coupling apparatus present होता है। गुड इवनिंग सूरज। चलिए फिर दूसरा क्या है? दूसरा है फ्रेनेलम और रेटिनेक्यूलम, फ्रेन्यूलम एंड रेटिनाक्यूलम। तो नाम से ही मत सोचना बहुत डिफिकल्ट कुछ होने वाला है इसमें, बहुत इजी है। फ्रेन्यूलम एंड रेटिनाक्यूलम। तो फ्रेन्यूलम जो है और रेटिनाक्यूलम जो है बिल्कुल आपका जैसे दरवाजे की कुंडी होती है ना, बिल्कुल वैसे काम करता है। तो एक के पास आपके जो पिछला हिंडविंग जो है, हिंडविंग के पास कुंडी जैसा एक पूरा स्ट्रक्चर प्रेजेंट है। I should change the pen. इस हिंडविंग के पास ऐसा स्ट्रक्चर, कुंडी जैसा स्ट्रक्चर जो है स्पाइन की तरह प्रेजेंट होता है, और फोर विंग में एक हुक होता है जिसमें ये जो है अपना फिक्स हो जाता है। तो कुंडी बंद हो गई है, दोनों ही विंग्स आपस में जुड़ गए हैं और अब ये है एक साथ फ्लाइट कर सकते हैं, कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट कर सकते हैं। तो आपके क्योंकि आपका ये फोर विंग है, ये हिंड विंग है, अगर इसमें कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जो इसमें किसी भी हुक में इस तरीके से लग जाएगा। तो अब क्योंकि ये जॉइंट हो गए हैं ना, क्योंकि ये जॉइंट हो गए हैं, ये एक साथ मूवमेंट करेंगे, एक साथ मूवमेंट करेंगे, यानी कि कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट हो जाएगी। तो ये बिल्कुल कुंडी जैसा है, जैसे आपकी दरवाजे की कुंडी होती है, एक आपका स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर होता है जो आपके फोर विंग में एक हुक होता है उसमें जाकर फिक्स हो जाता है और उसके बाद ये एक साथ मूवमेंट करते हैं, कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट करते हैं। Frenulum and retinaculum type of hind wings possess bristle और स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर। जो ये ब्रिसल और स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर है जिसको हम अपनी देशी भाषा में कुंडी कह रहे हैं, वो साइंस की भाषा में क्या कहलाता है? फ्रेन्युलम कहलाता है। Okay, so frenulum is your कुंडी, याद रख लेना। And the fore wing possess the retinaculum, और कुंडी का जो हुक होता है वो क्या है? रेटिनाक्यूलम है। तो ये दो वर्ड आपको याद रखने हैं, फ्रेन्युलम एंड रेटिनाक्यूलम। और ये जो है आपका कपलिंग अपैरेटस है, किसमें प्रेजेंट होता है? मोथ में अक्सर ये अपैरेटस देखने को मिलता है। तो moth is the example of your frenulum and retinaculum type of coupling apparatus. Then hamuli present होती है। हेम्यूलाई बिल्कुल आपके जो है इस तरीके के देखिए नॉब्स प्रेजेंट होते हैं, स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट हैं, और ये जो है आपके नेक्स्ट जो फोर विंग होगा उसमें जाकर फिक्स हो जाते हैं। तो ये आपके इस तरीके के स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, ऐसे करके ऐसे करके स्पाइन्स प्रेजेंट होते हैं और ये दूसरे के साथ ऐसे फिक्स हो जाएंगे और फिर फोर विंग्स और हिंड विंग्स जो है जुड़ जाएंगे और इसको हेम्यूलाई कहा जाता है। तो इस तरीके के हुक लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं और ये हुक्स जो है, जो फोर विंग्स हैं उसमें जो इस तरीके से यूं फिक्स हो जाएंगे, ऐसे पूरा जो है जुड़ जाएंगे और ये कपलिंग अपैरेटस बनाएंगे जिसका नाम क्या है? हेम्यूलाई। हेम्यूलाई इसका नाम है। Small curved hook like structure present on the coastal margins. तो कोस्टल मार्जिन्स यानी कि ऊपर की मार्जिन पर प्रेजेंट होगा ताकि फोर विंग इससे जुड़ सके, है ना। तो ये आपका हिंड विंग है और ये आपका फोर विंग है। तो हिंड विंग के कोस्टल मार्जिन पर हुक्स प्रेजेंट होते हैं जो फोर विंग पर अटैच हो जाते हैं और फिर ये आपस में जुड़ जाते हैं, हेम्यूलाई बना लेते हैं। तो हेम्यूलाई जो आपकी है ये किस में प्रेजेंट होती है? हिमनोप्टेरन्स में प्रेजेंट होती है। हिमनोप्टेरन, हिमनोप्टेरा ऑर्डर में कौन से कौन से आते हैं? बीज एंड वास्प आपके हिमनोप्टेरा ऑर्डर में आते हैं, राइट right? तो ये वास्प एंड बीज हैं जो हिमनोप्टेरा ऑर्डर में आती हैं और hamuli type of coupling apparatus बनता है। तो कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लें।
हो गई बहुत पढ़ाई, चलो फटाफट से कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं। Which of the following are the main characteristic features of insect? Insect का मेन कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है? Pair of antenna, three pair of legs, pair of wings, all of the above. Insect की आइडेंटिफिकेशन करने के लिए उसमें सबसे मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स कौन सी कौन सी होती हैं? Pair of antenna, three pairs of leg, pair of wing, all of the above. ये तो आसान सा है भाई, बता दो। हाँ, ऑल ऑफ द अबव। चलिए, then which of the following is called the resting and inactive stage in the insect life cycle? कौन सा इनमें से जो है resting stage of insect life cycle कहलाता है? The egg stage, the larval stage, the pupal stage या फिर एडल्ट स्टेज। कौन सी इंसेक्ट की स्टेज जो है रेस्टिंग स्टेज कहलाती है? तो ये तो अब सेरिकल्चर में पता चल ही गया होगा, पूरे दिन से आज हम यही पढ़ रहे थे। Pupal stage, pupal stage is your resting stage of the insect, है ना। तो C will be your answer, pupal stage. इसमें इंसेक्ट ना खाता है ना पीता है, केवल रेस्पिरेशन करता है और वो भी काफ़ी स्लो करता है, जितनी बस जीने के लिए ज़रूरी हो, बाकी कोई एक्टिविटी नहीं करता है, रेस्टिंग स्टेज में होता है। Insect which feed on one type of food, जो पूरा दिन एक ही टाइप का फूड खाता रहता है उस टाइप के इंसेक्ट को क्या कहते हैं? Polyphagous, monophagous, entomophagy, none of the above. Polyphagous, monophagous, entomophagy और नन ऑफ द अबव। बताइए, इसको कहेंगे मोनोफेगस। जो एक टाइप के इंसेक्ट को, एक ही टाइप के फूड को खाता है उसे मोनोफेगस कहते हैं। जो वैरायटी ऑफ फूड खाता है उसे पॉलीफेगस कहते हैं। एंटोमोफैगी किसे कहते हैं? जो बड़े इंसेक्ट छोटे इंसेक्ट्स को खाते हैं उन्हें एंटोमोफैगी कहते हैं। यानी कि इंसेक्ट को खाना is entomophagy. Ento leads to insect, phagy is खाना। ओके, चलिए, aphid which is small sap sucking insects are the example of aphids. इनमें से किसका एग्जाम्पल है? Oviparous, viviparous, paedogenesis, parthenogenesis. Aphid इनमें से किसका एग्जाम्पल है? Oviparous, viviparous, paedogenesis, parthenogenesis.
बताया तो बच्चे, अब मैं यूट्यूब पे कैसे, अ, पीडीएफ दूं, बताया मैंने आप लोगों को। अभी मैंने, अ, आप, अ, टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए, I will be sending the PDF there. Okay, YouTube पे we can not upload the PDF ना। हम्म, वीवी पैरस, वीवी पैरस का एग्जाम्पल है। वीवी पैरस का क्या मतलब है कि ये अंडे नहीं देते हैं, ये डायरेक्टली यंग वंस को जन्म देते हैं। These are aphids. ज्यादातर इंसेक्ट्स आपके अंडे देते हैं, दे आर ओवीपैरस, है ना, एग्स देते हैं। एफिड आपके वीवीपैरस के एग्जाम्पल हैं, यानी कि ये सीधा यंग वंस को जन्म देते हैं, अंडे नहीं देते हैं। Which of the following structures is not the part of the insect head capsule? इनमें से कौन सा जो है इंसेक्ट हेड कैप्सूल का पार्ट नहीं है? वर्टेक्स, एंटीना, प्रोनोटम, टेंटोरियम। इनमें से कौन सा इंसेक्ट हेड का पार्ट नहीं है? Vertex, antenna, pronotum, tentorium. We have so many kitchens भाई, रियाज किचन, मदर्स किचन। भूख लगाती है मुझे तो क्लास करते करते। प्रोनोटम किसका पार्ट होती है? Pronotum is your answer. Pronotum is not the, uh, part of your head capsule. Head, head capsule का पार्ट नहीं होता है प्रोनोटम। चलिए, तो आज के लिए हम लोग इतना ही करेंगे। और, uh, प्रोनोटम क्या होता है बताओ, एनीवन? ओके, तो आपकी जो, अ, थोरैक्स की जो लास्ट सेगमेंट है और एब्डोमेन की फर्स्ट सेगमेंट है, ये आपस में जॉइन करके बनाती हैं उसको। तो बताने की ज़रूरत है कोई आप लोगों को? आप लोगों को ऑलरेडी पता होना चाहिए। इफ्को का बैच आप लोगों का स्टार्ट हो चुका है, you know that. तो आपकी क्लासेस जो हैं 10 A M to 8 P M इसमें लगती हैं, सारे ही, अ, टीचर्स की लगती हैं, with maths, English, reasoning, G S and of course agriculture के हम पाँचों टीचर्स को तो आप जानते ही हो। तो इसका जो है अभी डबल, अ, वैलिडिटी चल रहा है, ये तो आप लोगों को पता ही है। तो डबल वैलिडिटी में आपको इफ्को 6 प्लस 6 मंथ्स के लिए मिलता है, यानी कि एक साल के लिए मिलता है। और कितने में मिलता है? रुपीज़ 1199, 1199 में मिलता है।
और आपका जो महापैक है इसकी भी डबल वैलिडिटी चल रही है, यानी कि ये दो साल के लिए मिलता है, बारह महीने प्लस बारह महीने, और इसका ऑफर प्राइस चल रहा है six thousand seven hundred ninety nine. तो ये जो है आपके तो हाँ, ये कॉकरोच में प्रेजेंट होता है। तो ये दोनों प्राइसेस आपको जब ही मिलेंगे जब आप कोड यूज करेंगे Y four four eight A, चार चार आठ, इजीली याद हो जाता है, फोर प्लस फोर एट ही होता है, ठीक है, तो भूलना मत। Y four four eight A लगाएंगे तो आपको एट्टी परसेंट का भी डिस्काउंट मिल रहा है, प्लस डबल वैलिडिटी मिल रही है, और वैलिडिटी के साथ साथ एट्टी परसेंट डिस्काउंट, और क्या चाहिए भाई। तो IFFCO students you can have the IFFCO batch. बाकी आपका एग्रीकल्चर महापैक इज नॉट स्पेसिफिक, इसमें जितने भी आपके एग्रीकल्चर से रिलेटेड अभी जितने भी पैकेज अवेलेबल हैं या आगे, जैसे इसकी दो साल की वैलिडिटी है, दो साल में जितने भी नए पैकेजेस, नए एग्जाम आएंगे, उनके जो पैकेजेस आएंगे उन सबकी एक्सेस इसमें आपको मिलती है। तो ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, जब तक आपका सिलेक्शन नहीं होता आप महापैक को यूज़ करते रहिए, पढ़ते रहिए, सिलेक्शन हो ही जाना है कहीं ना कहीं, राइट। तो ये आपके दोनों ऑफर्स अच्छे चल रहे हैं। If you want you can buy them from agriculture Adda247। और आपकी इफ्को की टेस्ट सीरीज़ भी आप ले सकते हैं, जो इफ्को का आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं और इवन इफ्को का प्रिपरेशन भी नहीं कर रहे हैं तो टेस्ट सीरीज़ आप ज़रूर ले सकते हैं अपने एनालिसिस के लिए, क्योंकि मान लिया भाई you don't have six thousand seven thousand to spend हो सकता है, लेकिन टेस्ट सीरीज़ तो आपकी दो सौ ढाई सौ रुपये की आती है और उससे प्रैक्टिस करने से आप अपने आप को सेल्फ एनालाइज कर पाते हैं। प्लस जब आप अड्डा की ऐप पे टेस्ट सीरीज देंगे, अपने टेस्ट को देंगे, तो आपको कॉइन्स भी मिलते हैं, तो वो कॉइन्स भी आपको यूज़ हो जाते हैं जब आप महा पैक्स लेते हैं ना, तो उसमें यूज़ हो जाते हैं, आपको डिस्काउंट्स मिलते हैं, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। सो मल्टीपल फ़ायदे हैं भाई टेस्ट सीरीज़ के, तो सेल्फ एनालिसिस हो जाता है, चलते फिरते कहीं भी दो चार दो चार क्वेश्चन करते रहो, और इसमें आपको रैंक भी बताता है कि टोटल कितने बच्चों ने ये एग्ज़ाम दिया है, उनके कितने मार्क्स आए हैं, तो आपकी उनमें क्या रैंक है, आपका कौन सा पार्ट वीक रह गया है, कौन सा पार्ट स्ट्रॉन्ग है, ये भी साथ-साथ आपको टेस्ट सीरीज़ में देखने को मिलेगा। तो चलिए आज की इन्फॉर्मेशन के लिए काफ़ी है, काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन हो गई है, है ना। टेस्ट सीरीज़ बच्चे आपकी आई गेस टू थर्टी या टू ट्वेंटी थ्री के आसपास की है इफ्को की टेस्ट सीरीज़ जो है। और टेस्ट सीरीज़ के लिए आपको ये कोड यूज़ नहीं करना है, आपको एक ही जगह पर एस यूज़ करना है। Okay, so Y four four eight S अगर यूज़ करेंगे तो टेस्ट सीरीज़ में काम करता है, ए यूज़ करेंगे तो किसी भी जो आपकी क्लासेस और पैकेजेस वाली होते हैं उनमें काम करता है। ओके, तो चलिए फिर अब हम कल मिलेंगे।
<laughs> हाँ, फायदे अनेक। तो कल फिर मिलते हैं अपनी IBPS-AFO की क्लास में सुबह साढ़े ग्यारह बजे। And do join me on the group so that you have the access. Okay, चलिए, good bye and thank you so much, take care and खुदा हाफिस। वैसे चलो कोई बात नहीं। <laughs> टोटल प्लेलिस्ट भी बच्चे आपकी या तो यूट्यूब पे तो अवेलेबल होगी ही और अड्डा की ऐप पर भी अवेलेबल होती है, तो जिसमें पीछे आपकी जितनी भी क्लासेस लगी है ना, एक टीचर की पूरी प्लेलिस्ट आपको एक साथ मिल जाती है। हाँ बच्चे बताया, टोटल प्लेलिस्ट आपकी अड्डा की ऐप में भी टोटल प्लेलिस्ट मिलेगी और यूट्यूब पर भी सारी वीडियोस एक, जैसे मेरा नाम है तो मेरी वीडियोस चाहे वो जेनेटिक्स की हैं, प्लांट ब्रीडिंग की हैं, बायोटेक्नोलॉजी की हैं, entomology की हैं, वो सारे ही जो है एक ही प्लेलिस्ट में मिलती हैं। पूछो भाई, डाउट पूछो, हमारा एक घंटे का सेशन डाउट पूछने और बातें करने के लिए ही तो होता है, इसीलिए आधे घंटे में वहाँ बातें नहीं हो पाती हैं। Suhas, you are also from Odisha, Suhas Mahapatra. चलो भाई, हमें सुहास का वेट करना पड़ेगा जब तक वो टाइप नहीं करते हैं। It is plant science with Meenakshi Rathi, M double E N A K S H I R A T H I, Rathi. Plant science की स्पेलिंग तो आती ही होगी होपफुली। सेकेंड सैम या सब सब मिलेंगे बच्चे आपको, जितने भी अभी तक वीडियोस हो चुकी हैं यानी कि क्लासेस हो चुकी हैं वो सारे आपको एक ही प्लेलिस्ट में मिलेंगे। तो ये जो शाम की क्लासेस हैं आपकी Agriculture Foundation Classes के ही नाम से मिलेंगी और एक टीचर की सारी क्लासेस एक साथ अलाइन मिलेंगी आपको प्लेलिस्ट में। ओके, तो चलो फिर मिलते हैं सुबह सुबह with lot of energy and a new day with new hopes and new preparations. तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Good bye and thank you so much.